मोदी जी हमेशा सो रुपए बढ़ाते हैं, दो रुपए कम करते हैं, इंडिया जीतना जरूरी है और इंडिया जीतने के लिए ही इस मंज पे सभी लोग बैटे हैं, हम करेंगे नहीं, यह हमारा वाहिदा है और हम हमेशा लड़ते रहेंगे और जीतते रहेंगे, आज की यह जो बैटक हुई यह बहुती ठीक डंग से सभी पाटियों ने मिलके चलाया है इसका वो देश क्या था ये तो उद्धो ठाकरेजी ने कहा है और हम इसकी कोशिस बहुत दिन से कर रहे हैं जब मैं बैंगलोर में था उस वक्त भी जो वहां पर मीटिंग हो गई थी इससे पहले पटना में हो गई थी उसके पहले तैयारी के लिए हमने मेरे घर पर भी राहुल साहब और नितीज साहब तेजेश्वी और हमारे पवार साहब सभी मिलके एक बार बात किये उसका एक धांचा बना उसके बाद जो नितीज साहब के पटना में पहला मीटिंग हुआ है उस मीटिंग में एक अजंडा तही करने की बात हो गई और उसके बाद में बैंगलूर का बात अब यहां पर मुंबई में आज सभी लोग मिलके अपनी बात को रखे और खास करके सबी को एकी सबका वुद्देश एकी है कि महंगाय को कैसा कम करें इसके लिए कैसा लड़ें अनेम्प्लॉमेंट के लिए कैसा हम लड़ें और इतने एक प्राइसस जो बढ़ रहे है पेट्रोल और डिजल के और खास करके हैं मोदी जी हमेशा सो रुपए बढ़ाते हैं दो रुपए कम करते हैं अब पेट्रोल की लपी जी की जो दाम थी वो more or less double हो गई लेकिन उन्होंने उसमें से सिर्फ 200 रुपए कम किया याने 700 बाकी रहा याने पहला जो 55 रुपए में एक सिलेंडर मिलता था उसको उन्होंने अभी भी साथ सतर रुपए में ही रख सतर पचातर में रखा याने कोई कम नहीं हुआ पहले जो था उससे ज्यादा बढ़ाया थे उसको थोड़ा कम करें लेकिन इससे लाखों रुपए उन्होंने खमाया ये तो गरीबों से चोरी कर दिये और गरीबों के जोग काटे और लोकों को दिखाने के लिए सव दो सो रुपए कम करना और कहना कि मैं गरीबों के लिए काम कर आँ मोदी साथ गरीबों के लिए कभी भी काम नहीं करेंगे ये यखीन मैं दिलाता हूँ क्योंकि उनकी हमेशा यही रणनिती रही है कि गरीबों के खिलाब काम करते हैं बड़े बड़े उद्योगी पती के साथ वो मिल जुल के चलते हैं और यहाँ पर तो कली एक रिपोर्ट आपके सामने राहुल गांदी जी ने रखा था अडानी की संपत्त की बड़ गई कैसी बड़ा एकोन और कैसा आज कम से कम पचातर हजार करोड रुपए गरीबों के जो पैसे थे उनके जेब में कैसा गया यह सारी चीजी उन्होंने बताया तो यह जो है इसके खिलाप लड़ने के लिए जो बड़े बड़े शर्माएदार है और उनको जो पैसा जा रहा है हमारा गरीब का तो उसको रोकने के लिए इंडिया जीतना जरूरी है और इंडिया जीतने के लिए ही इस मंच पे सभी लोग बैटे हैं तो इसलिए हम एक जो तै किये हैं जो रेजलूशन भी हम आप देखे हैं और उसी डंग से उस रेजलूशन भी काम करेंगे हर जगे मीटिंग करेंगे हर स्टेट कैपिटल में हम जाएंगे और जो यह मुद्दे हैं इंफलेशन का हो अनिम्पलामेंट का हो हर चीज की जो बड़त हो रही उसका हो और अटोनुमस बाडिस को सत्या नास कर रहे हैं और चाया इबेस, एडी, सीबियाए, विजिलन्स हर रेक अटोनुमस बाडि का मिस्यूज कर रहे हैं ऐसा कभी नहीं हुआ हैं मैं भी मोर और लेस शरत पवार जी साब के बाद मेरा नंबर लगता है मैं भी 55 साल से पॉलिटिक्स में हूँ और 52 साल से MLA, MP, राजसभा का मिम्बर हूँ मैं ऐसा नहीं देखा कोई ऐसा चीप मिनिस्टर किया नहीं है ऐसा लेकिन आज मोदी सडनली और एक बात की कि बिजनेस अडवाईजरी कमिटी को नहीं पूछे आपोजिशन लीडर को भी नहीं बुलाये किसी को बुलाये बगर वो पार्लमेंट का डेट देकर स्पेशल सेशन बना बुला रहे हैं अरे स्पेशल सेशन मनिपूर जल रहा था तो आपने नहीं बुलाया कोवीड के वक्त नहीं बुलाया जब आप चाइना अपनी जमीन हड़प कर ले रही है कवजा कर लिये उसके लिए नहीं बुलाया लोग तंग और तबा इसमें डी नोट बंदी के वक्त परेशान थे माइगरेंट वर्कर परेशान उस वक्त नहीं बुलाया जब जब मुलुक अपने मुश्किल में रहता उस वक्त उन्होंने कभी नहीं बुलाया अब क्यों बुलाये मुझे मालूम नहीं आज का अजन्डा क्या है उनका मालूम नहीं तो ये दिश्च चलाने की वीद नहीं है ये उन्हों आइस्ता आइस्ता डिक्टेट उसीब के तरफ जा रहे हैं और ये जान में रखना चाहिए कि कभी मेडिया उनके साथ है वो एक उनके दमाग में है प्रेस मेडिया हो टीवी हो ये सारी चीजे मेरे पास है ये उनका कहना है और हमको कभी कभी ऐसा दिखता भी है माप करो क्योंकि मैं ऐसा बोल रहा हूं समझ के आप घुसे में आ के हमारे खिलाफ मत लिखू तो जो कुछ है वस्तुष्तिति आपको भी मुझ को ताला लगाया हाथ बन दिये आपके भी लिखने के ये सारी चीजे कर रहे हैं और आहिस्ता आहिस्ता डिक्टेटर के तरफ वो जा रहे हैं तो हम इसके खिलाफ लड़ने के लिए उनके विचारधारा के खिलाफ लड़ने के लिए उनक जो कुछ भी एक एक करप्शन बड़े करप्शन उनके जो इंस्टिटूशनल करप्शन होते हैं ऐसा चोटा मोठा करप्शन वो नहीं करते हैं लोगों को नहीं दिखना वो पूरा लेकिन C.A.G. रिपोर्ट में दिखाया है कितने करोड घपले हो गया है तो उनका करप्शन इन्विजिबल है और वो हमेशा अपनी बात यह कहते हैं कि मैं किसी को न खाऊंगा न किसी को खाने दूंगा लेकिन खाने तो सबको दे रहे हैं अपने को जो चाहते हैं उनको तो दे रहे हैं लेकिन लोगों को भूके मार रहे हैं लोगों को कुछ नहीं दे रहे हैं तो इसके लिए हम आवाज उठा हैं और उसके तेर हम काम करना हैं, आगे भी हमारी कहां मीटिंग हो गई, हम तई करने वाले हैं, जल से जल वो भी मीटिंग होगी, और बाकी के जो विशे हम आपके सामने रखे हैं मुद्धे, उनके उपर हम लड़ते रहेंगे, वो डराने की कोशिश करते हैं, हम डरेंगे नहीं, यह हमारा वाज़ा है, और हम हमेशा लड़ते रहेंगे और जीतते रहेंगे, और आज मुंबए में जो हमारे गाड़ी जो यह स्टेप लेकर हमको बुलाए हैं उद्धो जी लीड लिये हैं और बाकी कॉंग्रेस पार्टी और एंसीपी सभी ने मिलके यह जो एक यहाँ पर कारेक्रम रखा और बहुत एसेस्वी हुआ इसलिए मैं उन महाराश विकास अगाड़ी के सभी नेताओं को धन निवाद देज़ा हूं क्योंकि आगे कि और मीटिंस हैं और डेट टाइम सबी बताएंगे और कहां का मीटिंग हमारी होगी वोसे पांच छे जगे पूबलिक मीटिंग होगी उब भी हम आपको बताएंगे और काम करते रहेंगे और मजबूत के साथ को करते रहेंगे इसक मैं इतना ही कहूंगा कि उन्हों तो हमेशा मोदी जी जूट बोलते ही रहते हैं लेकिन लोक उनको सच समझते हैं लेकिन अभी भी माराथी में कहवत है खोटा बोला पर रेटून बोला तो ऐसा उनका है इसलिए सब जूट बोलते जाते हैं लोकों में भर्म डालते हैं तो व झाल झाल